दोस्तों, स्वागत है आपका पाथफाइंडर में। आज हम लोग Current Affairs में जनवरी और फरवरी के जो Current Affairs कुछ रह गए थे तो उनको मैंने दूसरी बुक्स को रिफ़र करके आज सिस्टमेटिकली अरेंज किया है। <clears throat> जनवरी फरवरी वैसे पुराने उसमें मैं कवर कर चुका हूँ काफ़ी कुछ तो, लेकिन जो मुझे लगा कि अभी कुछ और उसमें रह गया है तो उसको मैंने ढूंढ के जो है और कलेक्शन किया है। इसके अलावा आज तैयार रहिएगा, आज आपको खनिज और कृषि उत्पादन का जो लेटेस्ट डाटा है, जो भी लेटेस्ट अवेलेबल डाटा है, उस पर एक वीडियो और आर्थिक सर्वेक्षण 2017-18, ये दो वीडियो शाम तक और मिल जाएंगे। तो आज का दिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा इस मायने में। चलिए स्टार्ट करते हैं। समावेशी सूचकांक 2018, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स, ये किसके द्वारा दिया जाता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा दिया जाता है। तो इसमें भारत की जो रैंकिंग है वो बासठवीं है, और बासठवीं कितने, चौहत्तर देशों में। देखिए इसमें दो तरह के जो है कैटेगरीज बनाई गई थी देशों की। तो इसमें एक थी जो है उभरती अर्थव्यवस्था के देश, जिसमें चौहत्तर देश रखे गए थे, और एक थी विकसित अर्थव्यवस्था के देश, जिसमें उनतीस जो है कंट्रीज़ को लिया गया था। तो भारत जो है उभरती हुई अर्थव्यवस्था में चौहत्तर देशों में बासठवें नंबर पे था, और इसमें उभरती हुई अर्थव्यवस्था में फर्स्ट जो है, प्रथम जो है शीर्ष स्थान पर लिथुआनिया है। फिर हम विकसित अर्थव्यवस्था वाले देशों की बात करते हैं, इसमें नॉर्वे प्रथम है उनतीस देशों में। और इसमें जो उप श्रेणियाँ भी दी गई हैं, जो है जो पॉइंट्स दिए गए हैं उनके आधार पे, तो भारत को कैसा देश माना गया है, विकासमान माना गया है, एडवांसिंग कंट्रीज। तो भारत को विकासवान या एडवांसिंग उपश्रेणी के अंतर्गत रखा गया है। अब बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश। इकतीस दिसंबर 2017 को अरुणाचल प्रदेश को भी खुले में शौच से मुक्त राज्य घोषित कर दिया गया है। और इस प्रकार भारत में अगर पूछा जाएगा कि कितने राज्य मुक्त हो गए हैं, तो कुल आठ राज्य खुले से खुले में शौच से मुक्त हो गए हैं और दो केंद्र शासित प्रदेश, यानी कुल पूरे भारत में दस राज्य जो है ऐसे हैं जिनमें केंद्र शासित प्रदेश भी शामिल हैं, खुले में शौच से मुक्त हैं। अब इनमें सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, केरल, हरियाणा, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, अरुणाचल प्रदेश, गुजरात, दमन दीव और चंडीगढ़, ये दो जो है ऐसे जो है यूनियन टेरिटरीज हैं जो खुले में शौच से मुक्त हुई हैं। फिर वर्तमान में बात पूछेगा कि कितने जो है ज़िले या कितने गांव हो चुके हैं ओडीएफ के अंतर्गत, तो देश के दो सौ छियानवे ज़िले तथा तीन लाख सात हज़ार तीन सौ उनचास गांव जो है आज की डेट में खुले में शौच से मुक्त हो चुके हैं।
फिर सकल नामांकन अनुपात जो है ये क्या है? All India survey on higher education. सकल नामांकन अनुपात के बारे में सबसे पहले जानिए कि ये होता क्या है। इसको जो है जी I R भी कहते हैं। इसमें क्या है, उच्च शिक्षा में नामांकन कितना किया गया और उसका अनुपात निकाला जाता है पात्र आयु वर्ग की आबादी से। तो इसमें पात्र आयु वर्ग की आबादी कितनी है, 18 से 23 वर्ष, यानी हायर एजुकेशन में, उच्च शिक्षा में कितने जो है व्यक्तियों का नामांकन हुआ और वहाँ की पात्र आयु आबादी की कितनी थी। तो भारत जो है सकल नामांकन अनुपात में 25.2 जो है पूरे भारत का जो है जी I R निकला और ये रिपोर्ट जारी की गई थी 5 जनवरी 2018 को। इस अब इसमें और स्टैटिक्स क्या है वो देखते हैं। राज्यों में प्रथम कौन सा था? तमिलनाडु था, जिसका जी I R अड़तालीस दशमलव आठ परसेंट था। यानी इसका सीधा सा अर्थ ये है कि यहाँ पर हायर एजुकेशन में, उच्च शिक्षा में अधिकतम जो है लोगों ने अपना पंजीकरण कराया, यानी ज़्यादातर लोग यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं। फिर यूनियन टेरिटरीज़ में बात करें तो दिल्ली और चंडीगढ़ जो है सबसे उच्च उच्च पायदान पर हैं। और राज्यों में क्रम की बात करें तो तमिलनाडु पहले नंबर पे है, जैसा ऊपर बताया। फिर महाराष्ट्र, Uttar Pradesh का तीसरा स्थान है जिसका जी I R कितना है, 24.9। फिर चौथे नंबर पर उड़ीसा और बिहार पांचवें नंबर पर। <clears throat> भारत में लैंगिक समानता सूचकांक, जिसको जेंडर पैरिटी इंडेक्स कहते हैं, शॉर्ट में जीपीआई कहते हैं, ये जो लेटेस्ट रिपोर्ट है इसमें 2016-17 का डाटा दिया गया है। ये दशमलव नौ चार जो है इसका इंडेक्स का माप है। फिर बात करते हैं राष्ट्रीय जलमार्ग दो। तो आप जानते हैं राष्ट्रीय जलमार्ग दो कहाँ से कहाँ तक है? सदिया से धुबरी तक, जो 1988 में राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया था। इस पर सीमेंट के कार्गो का परिवहन प्रारंभ हो गया है 19 दिसंबर से जो है। और असम में ये स्थित है राष्ट्रीय जलमार्ग, ब्रह्मपुत्र नदी पर है। कुछ भी पूछा जा सकता है, सारे फैक्ट पता होने चाहिए। और जो ये कार्गो का परिवहन प्रारंभ हुआ है, ये पंडू जो गुवाहाटी में जगह है वहाँ से धुबरी, असम बंगाल की सीमा पर धुबरी जो है नामक जगह है, वहाँ तक जो है ये कार्गो का परिवहन प्रारंभ हो गया है और लगभग ये 300 किलोमीटर की दूरी है। फिर इलेक्ट्रोलर बॉन्ड या चुनावी बॉन्ड जो अभी बहुत चर्चा में रहे हैं, तो अब कोई भी राजनीतिक पार्टी सीधे-सीधे चुनावी चंदा जो है नहीं ले सकेगी कैश में, क्योंकि उससे क्या होता था, उससे जो है ज़्यादातर ब्लैक मनी की आशंका होती थी कि चुनाव में राजनीतिक पार्टियों को ब्लैक मनी दिया जाता है।
या ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए चुन दिया जाता था, क्योंकि इस पर अब तक किसी प्रकार की निगरानी नहीं होती थी। तो 2 जनवरी 2018 को भारत सरकार ने इलेक्ट्रोलर बॉन्ड कैसे होंगे, क्या होंगे, उनकी बिक्री कैसे होगी, इसकी रूपरेखा जारी की। तो देखिए इसमें जितने भी पॉइंट सब इंपॉर्टेंट है, मैं एक एक करके एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो बैंक बैंक की बात करें तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ही ये बॉन्ड खरीदे जा सकेंगे और यह ब्याज मुक्त बैंकिंग प्रपत्र होगा, मतलब इस पे, इस जो है बॉन्ड पे कोई भी ब्याज नहीं लिया जाएगा ग्राहक से। यह बॉन्ड जनवरी में मिलेगा, अप्रैल में मिलेगा, जुलाई में मिलेगा, अक्टूबर में मिलेगा, मतलब साल में केवल चार महीने मिलेगा, हर त्रैमास के पहले हफ-, पहले महीने में, यानी जनवरी, अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर में मिलेगा। और इन महीनों में केवल दस दिनों तक के लिए ये खरीद के लिए, परचेज करने के लिए उपलब्ध रहेगा। फिर इसके लिए जो खरीद, जो, जो भी ये खरीदेगा पार्टियों को चंदा देने के लिए, वो अपने बैंक अकाउंट से ही इसका भुगतान करेगा, लेकिन भुगतानकर्ता का नाम कहीं भी सार्वजनिक नहीं किया जाएगा या बॉन्ड पर नहीं लिखा जाएगा। अब ये बॉन्ड जो हैं कितने कितने मूल्य के बनाए गए हैं, तो इनकी पांच श्रेणियां बनाई हैं। एक हज़ार रुपये का बॉन्ड ले सकते हैं आप, दस हज़ार का, एक लाख का, दस लाख का और एक करोड़ का। तो इतने इतने मूल्य के जो है पांच तरह के बॉन्ड उपलब्ध होंगे खरीद के लिए। अब बात करते हैं आईएनएस करंज। तो ये जो है नौसेना में रिसेंटली जो है ऐड किया हुआ जो है स्कॉर्पियन श्रेणी की तीसरी जो है स्वदेशी पनडुब्बी है, स्कॉर्पियन श्रेणी की। और स्कॉर्पियन श्रेणी की दो और पनडुब्बियां कौन सी हैं जो स्वदेशी तकनीक से बनी है, कलवरी और खांदेरी। इकतीस जनवरी 2018 को इसको जो है राष्ट्र को समर्पित किया गया, जो है नौदे पनडुब्बी को जो है नौसेना में शामिल कर लिया गया है। और अगर कलवरी के पूरे बारे में पूछा जाता है तो आईएनएस कलवरी 14 दिसंबर 2017 को जो है इसका जलावतरण हुआ था। वहीं पर अगर खांदेरी, आईएनएस खांदेरी की बात करें तो जनवरी 2017 में ये सेना को सौंपा गया था। फिर एक अभी रिपोर्ट आई है वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रॉस्पेक्टस रिवीजन, यानी इसमें दुनिया के सभी देशों और महाद्वीपों के जो पॉपुलेशन का जो लेटेस्ट डाटा प्रस्तुत किया गया है, जो 2017 क्या जो है आबादी के हिसाब से है। तो अगर इसमें महाद्वीपों की बात करें तो ये सब डाटा पहली चीज़ तो मिलियन में लिखा हुआ है। तो एशिया की जो आबादी है सर्वाधिक पहले से चली आ रही है 4504 मिलियन, वहीं पर अफ्रीका, फिर सेकेंड नंबर, थर्ड नंबर पर यूरोप, चौथे नंबर पर लैटिन अमेरिका और कैरेबियन, पांचवें नंबर पर नॉर्थ अमेरिका और छठे नंबर पर ओशिनिया। तो ये इसका क्रम हो गया।
अब हम देशों की अगर बात करें तो सबसे नंबर वन पे चीन है, फिर भारत है जो क्रम चल रहा था, फिर तीसरे नंबर पर अमेरिका, चौथे नंबर पर इंडोनेशिया, ब्राज़ील और पाकिस्तान। और इनकी जो जनसंख्या है 2017 की वो यहाँ पर दर्शाई गई है। तो जो भारत की जनगणना में 125 करोड़ आया था जो है 2011 में, तो अगर 2017 की बात करें तो ये 133 करोड़ के लगभग जनसंख्या हो चुकी है अब। फिर कुल प्रजनन दर, कुल प्रजनन दर क्या होती है? प्रति महिला जीवित बच्चों के जन्म पर जो है कितनी प्रजनन दर होती है। तो विश्व की अगर संपूर्ण विश्व की बात करें, विश्व का औसत जो है प्रजनन दर का दो दशमलव पाँच दो है। और <clears throat> ये प्रजनन दर जो ली गई है वो 2010 से 2015 के बीच का जो डाटा है उसके आधार पर लिया गया है। तो इसमें अफ्रीका की बात करें तो अफ्रीका सबसे ज़्यादा प्रजनन दर वाला है चार दशमलव सात दो, एशिया जो है दूसरे नंबर पर है दो दशमलव दो जीरो, उसके बाद जो है अन्य महाद्वीपों का नंबर आता है। फिर इसी रिपोर्ट में भारत की अनुमानित जनसंख्या का अनुमान लगाया गया है। इस तरह का क्वेश्चन आपको याद होगा, RO में पूछा गया था जो है 2016 वाले में, <clears throat> तो ये पूछा जा सकता है क्योंकि ये वर्ल्ड लेवल की रिपोर्ट है। तो भारत की अनुमानित जनसंख्या यहाँ पर हज़ार में दिया हुआ है, तो 2030 में भारत की जनसंख्या कितनी होगी? अगर हम यहाँ सीधे सीधे करोड़ की बात करें तो एक सौ इक्यावन करोड़ हो जाएगी, 2050 तक जो एक सौ पैंसठ करोड़ हो जाएगी, और 2100 यानी इस शताब्दी के अंत में, अगली शताब्दी के प्रारंभ से एक सौ इक्यावन करोड़ पुनः हो जाएगी। तो एक सौ दो हज़ार पचास और इक्कीस सौ में जो जनसंख्या होगी वो विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या होगी, यानी चीन को पछाड़ के भारत जो है पहले नंबर पर आ जाएगा जो विश्व में सर्वाधिक होगी। फिर भारत की प्रजनन दर की बात करें इसी रिपोर्ट के अनुसार तो 2010 से 15 के बीच भारत की प्रजनन दर जो है औसतन दो दशमलव चार चार प्रतिशत रही है। जन्म दर कितनी रही है? 67.6 वर्ष, और मृत्यु दर जो है बावन दशमलव पाँच प्रतिशत। ये पाँच सालों का जो है लेखा जोखा है। और ये जो मृत्यु दर की गणना की गई है ये प्रति हजार जीवित बच्चों के जन्म पर पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की मृत्यु दर पर आधारित है। तो ये तीन सारा डाटा जो है आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा रायसीना संवाद जो है ये नई दिल्ली में अट्ठा सोलह से अट्ठारह जनवरी 2018 को आयोजित हुआ। इसकी थीम क्या थी? विघटनकारी बदलावों का प्रबंधन, विचार, संस्थाएँ और धारणाएँ। थीम बहुत पूछी जाती है तो थीम याद रखना जरूरी है।
और ऑस्ट्रेलिया में विवाह समानता दिवस पर जो 9 जनवरी 2018 को मनाया जा, मनाया गया, वहाँ पर पहले सामूहिक समलैंगिक विवाह का आयोजन किया होगा। तो आपको ध्यान है होगा कि ऑस्ट्रेलिया जो है अभी लास्ट ऐसा देश था जिसने 8 दिसंबर 2017 को समलैंगिक विवाह कानून जो है पारित कर कर अपने देश में समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता दे दी है। और समलैंगिक विवाह कानून पारित करने वाला ये विश्व का 26वां देश बन गया है। ऑपरेशन ऑलिव ब्रांच क्या है? तो तुर्की द्वारा सीरिया में 20 जनवरी अठारह 2018 से शुरू किया गया था ये, और ये एक सैन्य अभियान है जो कुर्द लड़ाकों के विरुद्ध है। अब भारत में आप जानते हैं कि आसियान देशों के दस दस आसियान देशों के राष्ट्राध्यक्ष आए थे उनसठवें गणतंत्र दिवस पर। उसी के बाद उसी दौरान जो है आसियान सम्मेलन भी भारत में हुआ। तो चूँकि ये भारत के दौरे पे आए थे तो जितने भी दसों में से नाम हैं इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है, इसलिए ये दसों राष्ट्रीय अध्यक्षों के नाम आपको रट लेने हैं किसी भी तरह से। तो इसमें ब्रुनेई के सुल्तान आए थे, उसके साथ ही साथ ब्रुनेई, इंडिया, फिलीपींस जितना भी इसमें दिया, इंडोनेशिया, तो इनके जो है राजधानियाँ क्या हैं ये भी आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभी जब जीएस से रिलेट कर देता है तो इसकी राजधानी भी पूछी जा सकती है। तो ब्रुनेई के सुल्तान कौन थे? हाजी हसनल बोलकिया। इंडोनेशिया के राष्ट्रपति आए, इनका नाम था जोको विदोदो। फिलीपींस के राष्ट्रपति रोड्रिगो दुर्तेते, कंबोडिया के प्रधानमंत्री हुन सेन, सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सिएन लूंग, मलेशिया के प्रधानमंत्री नजीब रजाक, थाईलैंड के जनरल प्रयुत चान ओ चा, म्यांमार की स्टेट काउंसलर आई थी आंग सान सूकी, और लाओस के पीडीआर के प्रधानमंत्री थोंगलंग सिसोलिया सिसोली। तो ये आपको याद रखना है। <clears throat> फिर इसी के साथ साथ आसियान सम्मेलन संपन्न हुआ था गणतंत्र दिवस के ही दौरान। तो ये सम्मेलन हुआ नई दिल्ली में 25 से 26 जनवरी 2018 को, और वर्ष 2019 को जो है इसमें निर्णय लिया गया कि आसियान भारत पर्यटन वर्ष के रूप में मनाया जाएगा, ये घोषणा की गई आसियान सम्मेलन में। और इसके जो आसियान सम्मेलन की पूर्ण पूर्ण सत्र यानी पूरे सेशन की थीम थी वो क्या थी? शेयर्ड वैल्यूज़ कॉमन डेस्टिनी। और रिट्रीट सेरेमनी, आप जानते हैं रिट्रीट सेरेमनी जो है जब समापन पर मनाया जाता है किसी भी चीज़ के, तो मैरीटाइम कोऑपरेशन एंड सिक्योरिटी ये जो है रिट्रीट सत्र की थीम थी। अब थोड़ा सा आसियान के बारे में जानिए, क्योंकि आसियान सम्मेलन में हो सकता है आसियान सम्मेलन से करंट ना पूछ के जो है वहाँ पर कोई पुरानी चीज़ पूछ ले। तो आसियान का गठन जो हुआ था 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ था। इसकी राजधानी जकार्ता इंडोनेशिया में है। इसके वर्तमान अध्यक्ष ली सिएन लुंग हैं और अर्थ वर्ष 2018 की अध्यक्षता जो कि आसियान सम्मेलन की वो सिंगापुर द्वारा की गई।
फिर इक्वाडोर द्वारा एक विवादित पुरुष को नागरिकता दी गई है, आप जानते हैं ये कौन है? जूलियन अंसाजे। जूलियन अंसाजे कौन है? विकीलीक्स के संस्थापक, <clears throat> जिन पे दुनिया में तमाम तरह के प्रतिबंध लगे हैं। तो अभी फ़िलहाल ये क्या कहाँ है? लंदन में जो है इक्वाडोर के दूतावास में जो है शरण लिए हुए थे पाँच सालों से। अब इनको इक्वाडोर ने अपनी नागरिकता दे दी है, तो अब ये इक्वाडोर में जाकर बस बस सकते हैं। न्यू वर्ल्ड वेल्थ रिपोर्ट ये जारी की गई है। इसमें भारत का, भारत जो है दुनिया का छठा सबसे अमीर देश है, ये बताया गया है। और इसके अलावा जो है अमीर देशों की सूची क्या है? नंबर एक पे यूएसए है, दो पे चाइना, तीसरे नंबर पे जापान, पाँचवें चौथे नंबर पे यूनाइटेड किंगडम और पाँचवें नंबर पर जर्मनी और छठे नंबर पे ऑब्वियसली भारत है। <clears throat> फिर world economic outlook updated report जो है ये आईएमएफ यानी इंडियन इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा जारी की जाती है और इसमें जीडीपी ग्रोथ के बारे में जो भारत का अनुमान लगाया गया है वो इस प्रकार है। 2007 में बताया गया है कि 6.7 के लगभग रहेगी ग्रोथ रेट, 2018 में 7.4 और 2019 में 7.8 प्रतिशत रहेगी। वहीं पर अगर बात करें कि बैंक, वर्ल्ड बैंक ने क्या जो है भारत के लिए अनुमान लगाया है, तो वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस। तो इसमें जीडीपी जो है भारत की जो है बताई गई है 2017 में 6.7, 2018 में वर्ल्ड बैंक द्वारा 7.3 प्रतिशत का अनुमान लगाया गया है, 2019 में 7.5 और 2020 में भी 7.5 का जो है भारत की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान लगाया गया है। अब विश्व आर्थिक मंच, आर्थिक मंच का 48वां शिखर सम्मेलन हुआ था दावोस क्लास्टर्स, जो स्विट्जरलैंड में स्थान है, और ये कब से कब तक हुआ था? 23 से 26 जनवरी 2018 तक हुआ था। तो सबसे पहले इसकी थीम के बारे में बात करते हैं। विभाजित विश्व में साझा भविष्य का निर्माण, ये इसकी थीम थी सम्मेलन की आर्थिक मंच के। और इसमें भारत से कौन-कौन गया, तो प्रधानमंत्री गए ही थे, उनके साथ छह कैबिनेट मंत्री गए थे और उसके अलावा दो राज्यों के मुख्यमंत्री भी गए थे, जो मेरे हिसाब से इम्पोर्टेंट है और पूछा जा सकता है। ये दो मुख्यमंत्री कौन से? आंध्र प्रदेश के चंद्रबाबू नायडू और मध्य प्रदेश के देवेंद्र फडणवीस, ये वहाँ गए थे। इसी 48वें शिखर सम्मेलन में शाहरुख खान जो भारतीय अभिनेता हैं उनको क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया। उनको महिलाओं के बारे में उन्होंने कोई स्पीच दी थी, महिलाओं पे जो काम किया था उसके महिला सशक्तिकरण और महिलाओं के हितों की बात करने के कारण उनको शाहरुख खान को क्रिस्टल अवार्ड दिया गया।
फिर हम बात करते हैं कि ओएनजीसी जो है oil and natural gas corporation, उसके द्वारा एचपीसीएल में इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी खरीद कर एचपीसीएल का अधिग्रहण कर लिया गया है। तो एचपीसीएल क्या है, 1974 में ये स्थापित हुआ था और ये भारत की एक नवरत्न कंपनी है। दुग्ध उत्पादन का लेटेस्ट अभी रिपोर्ट आई है जिसको <clears throat> वर्ल्ड लेवल पे जो है प्रकाशित किया गया है। तो दुग्ध उत्पादन में भारत ने जो वृद्धि की है वो पाँच दशमलव पाँच तीन प्रतिशत की वार्षिक दर से वृद्धि की है और <clears throat> वैश्विक स्तर पर जो वृद्धि हुई है पूरे विश्व में वो दो दशमलव जीरो नौ परसेंट है। इस प्रकार भारत ने जो वृद्धि की है वो वैश्विक स्तर की दर से अधिक तेजी से वृद्धि की है दूध उत्पादन में। भारत में प्रति व्यक्ति दूध उत, उप, उप, उपलब्धता जो है कितनी है, 2016-17 का ये डाटा, उसके हिसाब से तीन सौ इक्यावन ग्राम प्रतिदिन प्रति व्यक्ति जो है भारत में दूध की उपलब्धता है। और प्रति व्यक्ति उपलब्धता में चार शीर्ष राज्य कौन से हैं भारत के, वो है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात। इसमें पंजाब जो है 1032 यहाँ की है, हरियाणा की 877 है ग्राम, राजस्थान 704 ग्राम है और गुजरात में 543 ग्राम है। Uttar Pradesh टॉप लिस्ट में तो नहीं है उपलब्धता के मामले में, लेकिन आप जानते हैं उत्पादन में शीर्ष स्थान पर है। तो Uttar Pradesh में चूंकि जनसंख्या ज़्यादा है इसलिए इसकी जो उपलब्धता है वो 335 ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन की है दूध की। शीर्ष दूध उत्पादक राज्यों का भी इसी में रिपोर्ट में जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि Uttar Pradesh पहले नंबर पे है, जो कई सालों से पहले नंबर पे बना हुआ है। दूसरे नंबर पे राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश और पंजाब। <clears throat> तो यहाँ पर दूध उपलब्धता है और ये और ये क्या है, दूध उत्पादन है। दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों बिल्कुल डिफरेंट डाटा है। फिर हम बात करते हैं नारी वेब पोर्टल। नारी का फुल फॉर्म डाल लीजिए। मोदी सरकार जी की जितनी भी योजनाएं हैं उनके फुल फॉर्म होते हैं। कभी भी सामने पड़े कोई योजना तो उसका फुल फॉर्म जरूर चेक कर लीजिएगा। National repository of information for women, तो ये एक वेबसाइट पोर्टल है जो 2 जनवरी 2018 को श्रीमती मेनका गांधी द्वारा जो है लॉन्च किया गया भारत में। और ये क्या है, महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं मेनका गांधी। जो नारी वेब पोर्टल है उसमें क्या है, महिलाओं से संबंधित भारत में जितनी भी योजनाएं चलती हैं, लगभग 300 के आसपास योजनाओं का इसमें विवरण दिया गया है इस पोर्टल पर। तो जितनी भी योजनाएं चलती हैं उनका इस पर जो है डिस्प्ले रहेगा। कोई भी महिला सीधे जाकर जो है इस पोर्टल पर महिलाओं से संबंधित सभी जो है लेटेस्ट योजनाओं का और बाकी घोषणाओं के बारे में आसानी से जान सकती है।
तो ये तो रहा जो है Current Affairs. एक पार्ट अभी और मुझे बनाना पड़ेगा इसमें, जिसमें फरवरी का कुछ पोर्शन और मार्च, लगभग 10 से 15 मार्च तक का जो है कवर करना होगा। तो थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, एक दिन का मुझे समय दीजिए। और आज शाम को मैं आर्थिक सर्वेक्षण के केवल 10 मिनट से कम समय में आर्थिक सर्वेक्षण के बारे में बताऊंगा, जो उसका जीस्ट है, क्योंकि आर्थिक सर्वेक्षण एक बहुत ही व्यापक डॉक्यूमेंट होता है जिसकी सारी चीज़ों को हमको जानना ज़रूरी नहीं है, आंकड़ों का खेल होता है वो। और दूसरी तरफ जो है हम बात करेंगे उत्पादन, खनिज उत्पादन और एग्रीकल्चर उत्पादन में जो शीर्ष देश हैं, शीर्ष राज्य हैं, उनका क्या क्रम है, तो इससे संबंधित डाटा भी मैं शाम तक आपको दूंगा। तो आज के सेशन में इतना ही। अगर मेरा काम आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नमस्कार, धन्यवाद।